हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल Quicker Study में। मैं कमल बिष्ट इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपके यहाँ पर कराऊंगा नर्सिंग असिस्टेंट का पेपर, जो कि एनए के दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको दो पार्ट करा दिए थे। यहाँ पर आज आपको कराएंगे पार्ट नंबर तीन। इसमें दोस्तों आपको केमिस्ट्री के क्वेश्चन को कराएंगे। सेक्शन नंबर ई में जो आपको केमिस्ट्री के क्वेश्चन पूछे गए थे उनको दोस्तों यहाँ पर कराएंगे। पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, तो आराम से आप देखेंगे, महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। ये पेपर दोस्तों आपका अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस का पेपर है, तो आराम से आप क्वेश्चन को देखेंगे। देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या दिया है आपको, थर्टी सिक्स वाला क्वेश्चन देखिए। ठोसों को किस रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है, अर्थात आपको बताना है solid can be classified as. यदि आप दोस्तों सॉलिड के क्लासिफिकेशन की बात करें, solid classified as two type. पहला होता है दोस्तों आपका क्रिस्टलाइन, दूसरा आपका होता है एमोर्फस। अर्थात पहला आपका हो गया दोस्तों क्रिस्टलीय और दूसरा आपका हो गया अक्रिस्टलीय। यहाँ पर देखिए आपको विकल्प में दोस्तों बी और सी दिए हैं, लेकिन आपका ऑप्शन कोई भी यहाँ पर नहीं दिया है कि आपका बी और सी दोनों हो, तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पर आपका कोई विकल्प नहीं दिखाई देता, यहाँ पर आपके ऑब्जेक्टिव रॉन्ग हैं। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आपको दिया गया है निर्जन धुलाई में किसका प्रयोग किया जाता है, अर्थात आपको बताना है which of the following is used as dry cleaning. यदि आप बात करें दोस्तों ड्राई क्लीनिंग की, ड्राई क्लीनिंग में क्या होता है दोस्तों, इसमें वाटर के अलावा किसी सोलवेंट का दोस्तों इस्तेमाल करके यूज़ करके क्लीनिंग होती है कपड़ों की या फिर टेक्सटाइल की। तो यहाँ पर देखिए आपको कौन सा वाला दिया है, मेनली जो दोस्तों आपका क्लीनिंग में इस्तेमाल होता है, जो ड्राई क्लीनिंग में इस्तेमाल होता है वो आपका है दोस्तों टेट्रा क्लोरो एथिलीन, या फिर आप इसको बोलते हैं पर क्लोरो एथिलीन। और दूसरा आपका होता है दोस्तों पेट्रोलियम स्प्रिट भी आप, आप इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको पेट्रोलियम पहला वाला दिया है, तो आप इसमें टिक कर देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, लोहे का अयस्क है, आपको बताना है द और ऑफ आयरन। यदि आप बात करें दोस्तों लोहे के अयस्क की, अर्थात जिससे हम लोहे को प्राप्त करते हैं, वो आपका होता है दोस्तों मेनली आपका होता है मैग्नेटाइट। ऑप्शन नंबर पहला वाला देखता है आपका मैग्नेटाइट होता है दोस्तों आपका F E three O four. ये दोस्तों आपका प्रचुर मात्रा में आयरन देने वाला होता है, तो आपका ऑप्शन नंबर पहला वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा वाला स्नेहक के रूप में इस्तेमाल होता है, अर्थात आपको बताना है which one of the following is use as lubricant. ये क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर देखिए बार बार आता है। लुब्रिकेंट के तौर पर जो इस्तेमाल होता है दोस्तों, अर्थात स्नेहक के तौर पर जो क्या करता है दोस्तों, मशीनों में इस्तेमाल किया जाता है या फिर आपका पुर्जों में इस्तेमाल किया जाता है, ताकि ताकि उसको दोस्तों चिकना बनाया जा सके, अर्थात उसको घर्षण से रहित बनाया जा सके। तो इसीलिए दोस्तों आप स्नेहक का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर आपको जो दिया है दोस्तों वो आपको दिया ग्रेफाइट, जो कि कार्बन का अपर रूप है, एलोट्रोप है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर पहला वाला हो जाएगा ग्रेफाइट। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, फोर्टी वाला क्वेश्चन। यदि आपको दिखाई ना दे दोस्तों, आप आराम से सुनेंगे तो आपको पता लग पाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्रिस्टलीय ठोसों को किस आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है, अर्थात आपको बताना है crystalline solid can be classified on the basis of. जो आपके क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं दोस्तों उनको किस बेस पर आप क्लासिफाइड कर सकते हैं। आपको दिया है संगलन ऊष्मा के द्वारा, या आकार के द्वारा, या अंतराणविक बल के द्वारा, या लंबी दूरी के क्रम में। इनको दोस्तों आप एक प्रकार से लंबी दूरी के क्रम में दोस्तों क्लासीफाइड कर सकते हैं, क्योंकि जो आपका लॉन्ग रेंज ऑर्डर होता है दोस्तों वो केवल आपका सॉलिड क्रिस्टल में ही होता है, तो इसीलिए आप कहेंगे यहाँ पर दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर डी वाला हो जाएगा लॉन्ग रेंज ऑर्डर। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, चुंबक बनाने के लिए डैश डैश मिश्र धातु का उपयोग किया जाता है, अर्थात आपको बताना है alloy used for making magnet. दोस्तों यहाँ पर देखिए यदि आप मैग्नेट को बनाने की बात करें तो इसके लिए दोस्तों आपका जो मेनली इस्तेमाल होता है मैग्नेट बनाने के लिए दोस्तों, मेकिंग के लिए, वो आपका इस्तेमाल होता है अल्निको दोस्तों, अल्निको। ये दोस्तों आपका एल्युमिनियम और निकेल और कोबाल्ट का शॉर्ट फॉर्म होता है और एक प्रकार से दोस्तों ये आयरन के एलॉय की श्रेणी में आता है, अर्थात एक प्रकार से आयरन की ही दोस्तों मिश्र धातु होती है, तो इसका इस्तेमाल किया जाता है चुंबक बनाने में। तो आप कह देंगे दोस्तों अल्निको। ऑप्शन नंबर आपका बी वाला दिया है तो बी वाले में आप टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ऑक्सीकरण को डैश के रूप में भी परिभाषित किया जा सकता है, अर्थात आपको बताना है ऑक्सीडेशन इज डिफाइंड एज। यदि आप बात करें दोस्तों ऑक्सीडेशन की, ऑक्सीडेशन में क्या होता है मेनली, पहला आपका होता है दोस्तों गेन इन ऑक्सीजन एटॉम, अर्थात दोस्तों यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन बढ़ जाता है। दूसरा क्या होता है ऑक्सीडेशन नंबर भी दोस्तों क्या होता है गेन होता है। और मेनली आपका होता है जो पूछा गया है यहाँ पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। क्यों होता है दोस्तों, यदि आप एक रिएक्शन को देखें, यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं, यदि आप जिंक को देखें दोस्तों, जिंक का ऑक्सीडेशन आप यदि करेंगे तो आपको मिलता है जेड एन ओ। तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, आप जानते हैं कि ओ में क्या होते हैं, ओ में एक प्रकार से आउटर छः होते हैं, छः इलेक्ट्रॉन होते हैं अनपेयर्ड। इसको दोस्तों दोनों की आवश्यकता होती है, तो ये कहाँ से लेगा, ये जिंक से ले लेगा दोस्तों। तो एक प्रकार से आप क्या देखेंगे, दो इलेक्ट्रॉनों का यहाँ पर लॉस हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा पहला वाला लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अपचायक को डैश के रूप में भी जाना जाता है, अर्थात आपको बताना है reducing agent is also known as. यदि आप बात करें दोस्तों जो आपकी केमिकल रिडॉक्स रिएक्शन होती है उसमें दोस्तों एक आपका होता है रिड्यूसिंग एजेंट जो कि दोस्तों अपचयन करता है, ये दोस्तों इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, और जो आपका ऑक्सीडेशन एजेंट होता है वो क्या करता है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन को रिसीव करता है। तो यहाँ पर देखिए जो आपका अपचायक होगा दोस्तों, इसको आप क्या बोलते हैं, इसको आप बोल देते हैं रिडक्टेंट, अर्थात दोस्तों अपचायक अभिकर्ता। तो यहाँ पर आपको पहला वाला दिया अपचायक अभिकर्ता, तो ऑप्शन नंबर आप पहले वाले में टिक कर देंगे रिडक्टेंट। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, घरेलू गैस सिलेंडरों में विद्यमान गैस का नाम क्या है, अर्थात आपको बताना है name the gas which is present in domestic cooking gas cylinder. यदि आप बात करें दोस्तों जो आपके गैस सिलेंडर होते हैं घरों में, अर्थात एक प्रकार से आप कह सकते हैं दोस्तों जो आपकी एलपीजी होती है उसमें दोस्तों क्या होता है मेनली, मेनली आपका होता है ब्यूटेन, और उसमें दोस्तों आपका होता है पेंटेन और होता है प्रोपेन। तो मेनली यहाँ पर जो आपका होता है दोस्तों वो आपका ब्यूटेन कंटेन करता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका ब्यूटेन सही हो जाएगा। और वैसे आप बात करें दोस्तों यदि आप नेचुरल गैस की बात करें तो वहाँ पर मेनली आपका होता है मीथेन। तो ये आप ध्यान देंगे, तो यहाँ पर आपका एलपीजी में दोस्तों ब्यूटेन हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, जहाज और पनडुब्बियों के डिजाइन का निर्माण डैश के आधार पर किया जाता है। अर्थात आपको बताना है ship and submarines have been design on the basis of. यदि आप बात करें दोस्तों जो आपके शिप होते हैं, जो आपके शिप होते हैं दोस्तों और जो आपकी सबमरीन होती हैं अर्थात जो आपकी पनडुब्बियाँ होती हैं, उनका डिज़ाइन किया जाता है दोस्तों आर्किमिडीज़ के सिद्धांत के आधार पर। आर्किमिडीज़ का सिद्धांत क्या था दोस्तों, कोई भी यदि नाव चलती है, तैरती है, या फिर जो भी आपका सबस्टेंस जो आपका फ्लो करता है दोस्तों, फ्लोटिंग करता है लिक्विड में, तो उसको क्या करना पड़ता है, कम से कम अपने भार के बराबर लिक्विड को डिस्प्लेस करना पड़ता है, अर्थात द्रव को विस्थापित करना पड़ता है। तो इसी के आधार पर दोस्तों इनका शेप बनाया जाता है, इनका शेप एक प्रकार से बनाया जाता है, तो आप कह देंगे आर्किमिडीज़ के सिद्धांत के आधार पर। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन सा पदार्थ प्रयोगशाला में उदासीन गैसों को तेजी से सुखाने के काम आता है? अर्थात दोस्तों आपको बताना है which one of the following substance is used in laboratory for a fast drying of neutral gases. दोस्तों यहाँ पर देखिए जो आपका लेबोरेटरी में गैसों को सुखाने के लिए खासतौर पर दोस्तों आपका जो न्यूट्रल गैसें होती हैं उनको सुखाने के लिए, ड्राई करने के लिए जो इस्तेमाल होता है दोस्तों वो आपके यहाँ पर होता है एनहाइड्रस, एनहाइड्रस CaCl2 अर्थात कैल्शियम क्लोराइड। ये दोस्तों एक प्रकार से बहुत ड्राई होता है, अर्थात वाटरलेस होता है दोस्तों, और ये क्या करता है, ये वेपर को और लिक्विड को दोस्तों अर्थात वाटर को क्या कर देता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। तो आप कह देंगे दोस्तों एनहाइड्रस CaCl2। तो यहाँ पर आपको CaCl2 दिया है तो इसमें आप टिक कर देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, वातावरण में पाए जाने वाले ऑक्सीजन के दो रूप कौन से वाले हैं? अर्थात आपको बताना है which are the two forms of oxygen found in atmosphere. दोस्तों यहाँ पर देखिए जो आपके एटमॉस्फेयर में अर्थात जो वातावरण में या फिर आप कहें वायुमंडल में दोस्तों जो दो फॉर्म पाए जाते हैं ऑक्सीजन के, वो पहला वाला आपका होता है दोस्तों डाई एटॉमिक ऑक्सीजन, अर्थात आप O2 से रिप्रेजेंट करते हैं, और एक आपका होता है दोस्तों ट्राई एटॉमिक ऑक्सीजन, अर्थात आप कहेंगे ओजोन, O3 से आप रिप्रेजेंट करते हैं, सिंबल आपका O3 होता है। तो ये दो फॉर्म दोस्तों एटमॉस्फेयर में खासतौर पर होते हैं, तो आप कह देंगे ऑक्सीजन और ओजोन। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, वह प्रणाली जिसमें वातावरण के साथ द्रव्य, ऊर्जा तथा कार्य का आदान प्रदान नहीं होता है उसे क्या कहेंगे आप? अर्थात आपको बताना है system in which there is no exchange in matter, work और energy from surrounding is known as. दोस्तों यहाँ पर देखिए तीन प्रकार के मेनली इनक्लोज सिस्टम होते हैं। पहला आपका होता है दोस्तों ओपन सिस्टम। इसमें क्या होता है, इसमें आपकी ऊर्जा अंदर भी जा सकती है दोस्तों और बाहर भी आ सकती है, और साथ ही साथ आपके जो मैटर होते हैं वो भी दोस्तों अंदर बाहर जा सकते हैं। दूसरा आपका होता है जिसमें दोस्तों क्या होता है, एनर्जी का तो आदान प्रदान हो पाएगा लेकिन मैटर का दोस्तों नहीं हो पाएगा, अर्थात मैटर अंदर नहीं जा पाएगा। तो ये दोस्तों आपके यहाँ पर क्लोज वाले कहलाते हैं। तीसरा आपका होता है दोस्तों आइसोलेटेड, जो कि क्या होता है देखिए इसमें ऊर्जा भी अंदर नहीं जाएगी दोस्तों और ना ही बाहर आएगी, और ना ही मैटर दोस्तों अंदर जाएगा और ना बाहर आएगा। तो यहाँ पर इसको आप बोलते हैं आइसोलेटेड। तो इसको दोस्तों आप बोलते हैं आइसोलेटेड सिस्टम। तो यहाँ पर आपको यही पूछा गया है, तो आप कह देंगे दोस्तों ऑप्शन नंबर सी वाला आइसोलेटेड सिस्टम, पृथक।
अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन सी नोबल गैस हवा में उपलब्ध नहीं है? अर्थात आपको बताना है which one of the following noble gases does not exist in air. यदि आप बात करें दोस्तों कौन सी वाली नोबल गैस, नोबल अर्थात एक प्रकार से आप कह सकते हैं अक्रिय गैस जो होती है वो कौन सी वाली उपस्थित नहीं है दोस्तों? ये आपकी होती है दोस्तों रेडॉन। रेडॉन कहाँ से बनती है? ये दोस्तों आपके यहाँ पर बनती है रेडियम से दोस्तों। रेडियम क्या है? एक रेडियो एक्टिव होता है, तो इससे ही दोस्तों एक प्रकार से डीके होते होते रेडॉन बनती है। तो ये दोस्तों एक प्रकार से क्या है? रेडियो एक्टिव है दोस्तों। तो ये वातावरण में नहीं पाई जाती, तो आप कह देंगे रेडॉन नहीं पाई जाती। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्न में से किसको रसायनों का राजा कहा जाता है? अर्थात आपको बताना है which one of the following is known as king of chemicals. यदि आप बात करें दोस्तों किंग ऑफ केमिकल की, तो ये आपका होता है H two S O four, अर्थात सल्फ्यूरिक एसिड होता है दोस्तों। क्यों होता है? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देखिए, यदि आप बात करें इसके कंसंट्रेशन की दोस्तों, तो ये अलग अलग प्रकार के कंसंट्रेशन रखता है, जिसमें आपका 78% है या फिर आपका 93 है और दोस्तों आपका 98 तक भी रखता है। और साथ ही साथ दोस्तों यह एक प्रकार से हाइड्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी भी रखता है और साथ में दोस्तों ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी भी रखता है। तो इसीलिए आप कह देंगे ये दोस्तों एक प्रकार से किंग ऑफ केमिकल कहा जाता है, अर्थात दोस्तों रसायनों का राजा कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा। तो ये रहे दोस्तों आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपने यहाँ पर देखे, उम्मीद आपको अच्छे लगे होंगे। जो बचे हुए क्वेश्चन है दोस्तों उनको भी आपको कराते रहेंगे, लगातार हमारे साथ भी बने रहेगा। यदि आपके पास भी दोस्तों कोई पेपर हो तो आप ज़रूर शेयर करें ताकि यहाँ से आप सभी लोगों को मिल पाएँ। ओके, thanks for watching दोस्तों। अब हम मिलते हैं आपको नए वीडियोज़ के साथ में। जय हिंद, जय भारत।